आपने फूलकी तो बहुत बार खाया होगा, एकदम मैं अलग तरीकी से बता रही हूँ, ये बसार के महिने में बनाई बहुत टेस्टी बहुत लाज़ा, हर साल इंतजार कीजिएगा जामुन का, जामुन से मैं बता रही हूँ, इस तर से जामुन ली हूँ, बड़े साइज क मैं छोटी साइज करे रही हूँ, इसका छिलकप पर पील कर लेंगे, पूरा गुद्दा पील कर लेंगे, येतना आपको बनाना एक कट्रूरी लगब मैं छिलकप पील कर लेंगे, इस तर से सारे गुद्दे को पील कर लें, एक कट्रूरी लगब पील की हूँ, आप अगर पेल करने दिकत होता है तो उसको एक बड़े बाल मे ले लिजिए सारे जान्मुन को फ्रॉब पका लगा हाँ से मैस किजिए गोचा ज्यादा पानी जाता पानी इस तर अलना पानी जाया है नष्ट बीजार अराम की लिटा है फिर मिकुसर जार में आमने से भी दालता है। मिक्सर से मूँ करतोर में में सवक्ति का डालना तो मुल शब्रस भी यह मैं दालताएं, इसमेकश में निवसे पानि को अब सब्सक्राया भी म्हेयां नगी क्या। प्यूरी एकदम पतला प्यूरी हमारा टिस्किया है हजामुन ठीक है अब इसमें वाइट नमग स्वादनों साड डालेंगे थोड़ा सा में हरी मेज काटके भी डालेंगे ज्यादा टेस्टी लगता है 1-2 तीजपून लगवा काला नमग 1-2 तीजपून रोस्टेट जीरा इसे बहुत जरूर डालेंगे बहुत टेस्टी लगता है इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहे तो लाल मीज पॉड़र भी डाल सकते हैं थोड़ा से चुटकी भर मैं लाल मीज पॉड़र भी डालू क्योंकि हरा मीज मैं डाल लिए हो काटके भी डाल लिए काफी तिखा हो गया है पाली अब इसमें चुटकी भर, जल जीरा पौडर डालिए, चाह चाट मसाला डालिए, जो आपकी मर्ची, जिसका टेस्ट आपको पसंद है वो डालिए, अच्छे संपानी को अब मिक्स कर लेगे, टेस्ट कर लीजिएगा, सब परफेक्टर नमक वगरण, ठीक है, हलका सा चीनी ड ताकि खटा मिठा का टेस्ट आए, अब हम टेस्ट करके देख लेंगे, हमारा सब चीज परफेक्ट है कि निन नमक, एकदम परफेक्ट, ठीक है, अब इसको हम साइड रख लेंगे, मैं आलू बॉल की हूँ केवल, आप चाहिए इसमें मटर भी बॉल करके डाल सकते हैं, मै इतना आपको प्याज पसंद है, उसी साइब से प्याज लगभग, एक छोटे साइज का प्याज है, फाइन चॉप, जीरा, रोस्टेट जीरा, चाट मसाला, काला नमक, और ये लाल मिच पहुरा, इन सब को हम डाल देंगे, और मिक्स कर लेंगे अच्छे से, लीजे हमारा स्टाइल का गुलगपे का पानी एकदम तैयार है, जामुन की महिना जब भी है, बना के खाएं और खिलाएं फैमिली वालों को, और सब को मेरा चैनल सब्सक्राइब कराएं और स्चेर करें